दोस्तों, आज हम कोयनास किचन में बनाने वाले हैं राजस्थान की बहुत ही फेमस डिश दाल बाटी चूरमा। आज हम बाटी बनाने वाले हैं एक बहुत ही अलग अंदाज में। आज हम बनाएंगे इसे प्रेशर कुकर में और आप देख पा रहे होंगे बाटी कितनी अच्छे से बाहर से अंदर से पकी है और अंदर से कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है। नमस्कार, कोयनास किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आज हम एक बहुत ही फेमस रेसिपी जो है, फेमस डिश जो है वो बनाने जा रहे हैं, दाल बाटी चूरमा। दोस्तों, राजस्थान में इसे बहुत ही पसंद किया जाता है और वहाँ की ये बहुत ही स्पेशल डिश है। बाटी को आज हम बनाएंगे प्रेशर कुकर में और प्रेशर कुकर में ही देखिए कितनी बढ़िया बाटी हमारी बनकर तैयार होती है। आप भी एक बार मेरे तरीके से बनाओगे तो इसके फ़ैन हो जाओगे, क्योंकि ये बहुत ही आसानी से जब आपका मन करे तब आप इसे बहुत अच्छे से बना सकते हो। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं बनाना। मैंने लिया है यहाँ पर एक बोल। पहले हम बाटी के लिए आटा लगाकर तैयार करेंगे, तो जिसमें मैं ले रही हूँ गेहूं का आटा। गेहूं का आटा लेना है हमें डेढ़ कप। तो मेजरमेंट आप अच्छे से देख लीजिए। डेढ़ कप मैंने गेहूं का आटा लिया है और उसमें आधा कप डाला है सूजी, सूजी यानी कि रवा। इसमें आधा चम्मच डाल रही हूँ मैं नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। तो थोड़ी सी डालेंगे इसमें अजवाइन, ये लगभग एक चम्मच के करीब है, जिसको मैंने हाथों से क्रश करके ऐड कर दिया है। अब इसमें डालना है हमें एक पिंच सोडा। सोडा खाने वाला सोडा, तो उसको डाल देंगे तो काफ़ी अच्छी बनकर तैयार होती हैं। अब मैंने लिए हैं ये तीन चम्मच देसी घी, जिसे मैंने थोड़ा सा मेल्ट कर लिया है और फिर इसको ऐड कर देंगे। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिला लेंगे। अब मैं इसको हाथों की मदद से अच्छे से तैयार कर लेती हूँ डो को लगाकर। तो पहले तो अच्छे से इसे हाथों से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करके फिर इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसका आटा लगाकर तैयार करना है। बहुत अच्छे से हाथों से घी को बड़े अच्छे से, मोइन को जैसे हम आटे में मिक्स करते हैं, बड़े अच्छे से मिला लेंगे।
और ये देखिए, इस तरह से आपका आटा जो है मोइन के बाद बाइंड होना चाहिए। तो दोस्तों, अगर तो आप मेरे सेम मेज़रमेंट से बनाओगे तो वो डेफिनेटली ऐसा ही बनेगा। इसी मेज़रमेंट से बनाइए तो बढ़िया इसी तरीके से वो आटा जो है बाइंड होगा। अब थोड़ा थोड़ा हमें पानी डालना है, एक साथ नहीं डालना है। थोड़ा थोड़ा करके पानी हम डालेंगे और आटे को लगाकर तैयार करना है। दोस्तों, आटे को ना हमें बहुत ज़्यादा सख्त लगाना है और ना ही बहुत ज़्यादा नरम। थोड़ा बीच का आटा लगाकर हम तैयार करेंगे। लगाएं ऐसे ही थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके उसे लगाएं, आटा काफ़ी अच्छे से आपका लगकर तैयार हो जाएगा। इसी तरह से धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा पानी करके डालते जाएं और आटे को अच्छे से पहले बाइंड कर लें अच्छे से इसी तरह से, और इसी तरह से धीरे धीरे उसे हम लगाकर तैयार करेंगे। तो लीजिए, आटा हमारा लगकर तैयार है। ये देखिए, ना बहुत ज़्यादा नरम है ये, ना बहुत ज़्यादा सख्त है। बीच का आटा जो है हमें लगाकर तैयार करना है। तो अब इसकी हम बना लेते हैं बाटी। तो बाटी आप अपने मन मुताबिक छोटी बड़ी कैसी भी बनाकर तैयार कर सकते हो। जितने आकार की आपको बाटी बनानी है उतना ही लोई लीजिए आप और उसे अच्छे से गोल करके रख लीजिए और आपकी बाटी जो है तैयार हो गई। तो चलिए मैं भी इसी तरह से सारे रोल जो है इसके बनाकर रख लेती हूँ पहले। ये देखिए, इसी तरह से छोटे बड़े साइज़ के जैसे आप बनाना चाहो बनाकर तैयार कर लीजिए। लीजिए, मेरे सारे तैयार हो गए हैं। तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की ओर कि आगे अब हमें कैसे बनानी है बाटी। तो बाटी बनाने के लिए लेंगे प्रेशर कुकर। कुकर को मैंने ऑलरेडी गैस के ऊपर रख दिया है। आप इसी तरह से कुकर को गैस के ऊपर रख दीजिए और उसकी विसल जो है वो हम निकाल देंगे। बहुत ध्यान से इसी तरह से विसल आपको निकाल लेनी है उसकी। अब प्रेशर कुकर के अंदर डालना है हमें एक चम्मच घी। यहाँ मैंने घी डाल दिया है। कुकर मेरा ऑलरेडी गर्म है। मैंने इसे तीन चार मिनट पहले ही गैस पर रख दिया था, तो ये मेरा अच्छे से गर्म है।
तो कुकर को अच्छे से इस तरह से हिलाकर चारों तरफ घी को मैंने लगा लिया है। अब क्या करना है हमें, जो हमने बाटी बनाकर तैयार करी है इसे हम कुकर में लगाएंगे। तो कुकर में आप डालें बाटी को, लेकिन ये ध्यान रहे बहुत ज़्यादा पास में नहीं हमें रखना है बाटी को, थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस पर, जैसा कि मैंने रख रही हूँ आप देख पा रहे होंगे, इसी तरह से रख दीजिए और ढक्कन को कर देंगे हम बंद। अब दोस्तों इसके बाद क्या करना है, जैसे मैंने कुकर रख दिया है, इसे हर दो तीन मिनट के बाद आपको हिलाना है कुकर को। कैसे हिलाना है ये मैं आपको बता देती हूँ। आपको इसे इस तरह से आप पकड़िए और इस तरह से राउंड में थोड़ा सा घुमा दीजिए। फ्लेम को रखना है आपको बिल्कुल लो के ऊपर और इसी तरह से हर दो तीन मिनट में कुकर को आप हिला दीजिए। इससे क्या है, बाटी अलट पलट कर चारों तरफ से अच्छे से सिक जाएगी और इसको सेकने में कम से कम आपको 20 मिनट का समय लगेगा। 20 मिनट में बहुत ही अच्छी बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बाटी आपकी पककर तैयार होगी। आप चाहो तो बीच-बीच में इस तरह से खोलकर चेक भी कर सकते हो। हर दो तीन मिनट के बाद उसे इस तरह से हिला दीजिए और चाहो तो उसे बीच में इस तरह से चेक करके भी देख लीजिए। जैसे ही दस पंद्रह मिनट हो जाए तो आप चेक करके देख लीजिए। पंद्रह से बीस मिनट में बाटी जो है बहुत अच्छे से पककर तैयार हो जाती है। ये देखिए काफ़ी अच्छे से बाटी मेरी सिक गई है, चारों तरफ से बढ़िया एकदम सिक कर तैयार हो गई है। ये देख पा रहे होंगे आप किस तरह से, ये देखिए बिल्कुल बढ़िया अंदर से। ये देखिए दोस्तों कितनी अंदर से सॉफ्ट, बाहर से हार्ड और कितने बढ़िया क्रैक्स इसमें पड़े हैं और कितनी बढ़िया बाटी जो हमारी पककर तैयार हो गई है। और दोस्तों इसको देखकर कोई नहीं बता सकता कि ये बाटी आपने प्रेशर कुकर में बनाई है। तो चलते हैं अब अपने अगले स्टेप की ओर, जहाँ पर हमें लगाना है दाल को तड़का। तो लेंगे पैन में ऑयल, ऑयल को अच्छे से करना है हमें गरम। जैसे ही ऑयल हमारा गरम हो जाता है इसमें ऐड करेंगे जीरा, आधा चम्मच जीरा डाल रही हूँ। एक डालेंगे इसमें सूखी लाल मिर्च, जिसको मैं सेंटर से तोड़ लेती हूँ। अब इसमें डालेंगे एक पिंच हींग।
थोड़ा सा इसको भूनेंगे हम, जीरा जैसे ही आपका भुन जाए तब इसमें ऐड करेंगे हम। देखिए थोड़ा सा भुन गया हमारा जीरा, प्याज डाल देते हैं हम। प्याज को मैंने बारीक काटा हुआ है, ये एक प्याज लिया है मैंने जिसको बारीक कट कर लिया हुआ है। तो प्याज को हम अच्छे से भून लेते हैं, बिल्कुल उसका कच्चापन चला जाए, बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है हमें, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस इसे हम पकाएंगे थोड़ा अच्छे से। दोस्तों दाल को मैंने पहले से ही बॉईल करके रखा हुआ है। मैंने पंच मेल दाल ली है, एक कप दाल लिया है जिसको मैंने थोड़ा सा नमक और हल्दी डालकर और डालेंगे उसमें थोड़ा सा घी और उसे दो सीटी लगवाकर बॉईल कर लेंगे। अब इसमें एक चम्मच डाल दूंगी मैं अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे अच्छे से भून लेते हैं हम प्याज के साथ ही। देखिए प्याज भी उतनी देर तक हल्का हल्का हमारा ब्राउन हो गया है। बहुत ज़्यादा हम प्याज को जलाना नहीं है हमें, बस थोड़ा थोड़ा ब्राउन करेंगे। तब इसमें डाल देते हैं मसाले। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ धनिया पाउडर एक चम्मच, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। अब इसको अच्छे से मिला लेती हूँ। अब हमें इसमें ऐड करनी है दाल, जो मैंने ऑलरेडी आपको बता रही हूँ कि बॉईल करके रखी हुई है। अब हम इसमें डाल देते हैं। अब अच्छे से चला देते हैं। लीजिए दाल हमारी बढ़िया से बनकर तैयार है। ये ये देखिए अच्छे से बॉयल इसमें आ चुका है। डाल देंगे गरम मसाला। तो मैं यहाँ वन फोर्थ चम्मच के करीब गरम मसाला ऐड किया है। ये इसको अच्छे से मिला देते हैं। दाल हमारी रेडी हो गई है। बाटी हमने ऑलरेडी रेडी कर ली है। तो दोस्तों इसके बाद का हमारा स्टेप क्या है, चूरमा। तो चूरमा बनाना और भी आसान है। चूरमा बनाने के लिए दोस्तों हमने बाटी को ही लिया है। तीन चार बाटी लीजिए, उसको अच्छे से ग्राइंड करके उसका फाइन इस तरह का पाउडर बना लीजिए। ये ऑलरेडी मैंने ग्राइंड कर दिया है, मैंने एक बोल में निकाल लिया इसको। अब इसमें ऐड करनी है हमें शुगर। ये मैंने पिसी हुई चीनी ली है तीन चम्मच, और इसके साथ ही थोड़े से डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। मैंने बादाम, कुछ मेलन सीड्स, पिस्ता ये लिए हैं, बारीक काट लिए हुए हैं। और इसमें डालेंगे हम देसी घी। तो तीन चम्मच मैंने देसी घी डाल दिए, जो कि मैंने मेल्ट किया हुआ है घी। इसे अब अच्छे से करना है हमें मिक्स।
और लीजिए, चूरमा हमारा रेडी हो गया कितनी झटपट। तो चलिए अब सर्व करने की बारी है हमारी, तो सर्व भी कर लेते हैं। ये देखिए चूरमा कितना बढ़िया से बनकर रेडी। दाल भी रेडी हमारी, बाटी भी रेडी है और चूरमा भी रेडी। अब करते हैं इसे सर्व। तो सर्व करने के लिए दोस्तों घी को ये मैंने मेल्ट करके रखा हुआ है। अब इसमें हमें क्या करना है, बाटी को करना है ऐड। तो घी लेंगे और घी में इस तरह से बाटी को कर देंगे डिप। तो दोस्तों जो हम कुकर में बाटी बनाते हैं इसमें बहुत ज़्यादा घी की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि ऑलरेडी हमने उसमें पहले से घी डाला होता है और उसमें वो पककर तैयार हुई होती है, तो इसमें बहुत ज़्यादा घी नहीं लगेगा। लेकिन इस तरह से आप डिप कर दीजिए काफ़ी अच्छे से, और चाहो तो कुछ देर के लिए आप इसी तरह से छोड़ दीजिए। अभी मुझे आपको सर्व करके बताना है तो मैं चलती हूँ आप अपने नेक्स्ट स्टेप की ओर। आप चाहो पाँच से दस मिनट के लिए इसी तरह से डिप करके रख दीजिए, फिर उसको सर्व कीजिए। तो प्लेट में मैंने लगा ली है बाटी, चूरमा और दाल। तो लीजिए एंजॉय करिए आज का ये स्पेशल राजस्थानी थाल। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलूंगी बहुत ही जल्द एक नई रेसिपी के साथ।